अगर आप अपना uan number भूल चुके हैं और आप अपना uan number प्राप्त करना चाहते हैं तो आज के इस वीडियो में आपको तीन ऐसे तरीके बताने जा रहा हूं जिसके करने से आप आसानी से अपना uan number प्राप्त कर सकते हैं। नमस्कार, मेरा नाम है सुब्राम सरोआ, आप देख रहे हैं Shubham Technical.
सबसे पहले लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियोस पाने के लिए अभी हमारे चैनल Shubham Technical को सब्सक्राइब कीजिए और साइड में जो बेल आइकन आ रहा है उस पर क्लिक कीजिए।
अपना uan number प्राप्त करने के लिए सबसे पहले आपने unified portal dot M E M dot E P F O India dot G O V in पर साइन इन करना पड़ेगा। इस साइट का लिंक मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप सीधे इस साइट पर आ सकते हैं। तो इस साइट पर आएंगे तो कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर इम्पोर्टेंट लिंक नाम से एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा नीचे यहाँ पर। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एक्टिव uan और know your uan। तो यहाँ पर हमने क्लिक करना है know your uan। Click करने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ से आप यहाँ पर आपका मोबाइल नंबर पूछा गया है और नीचे कैप्चा कोड आप यहाँ पर देख रहे हैं, वो कैप्चा कोड यहाँ पर फिल करना है। दोस्तों, इसमें एक बात आपने ध्यान रखनी है कि जो मोबाइल नंबर आपका आपके pf अकाउंट या uan अकाउंट में रजिस्टर्ड है वही आपने मोबाइल नंबर यहाँ पर फिल करना है।
यहाँ से अपना मोबाइल नंबर और कैप्चा कोड फिल करके रिक्वेस्ट ओटीपी पर आपने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक पॉपअप मैसेज आएगा, यहाँ से आपने ओके पर क्लिक कर लेना है। यहाँ पर कहा गया है कि आपके पास मैसेज या ओटीपी सेंड कर दिया गया है। यहाँ से कुछ इस प्रकार का विंडो आपके सामने ओपन होगी। यहाँ पर आपने अपना ओटीपी फिल करना है और एक कैप्चा कोड और दिखा रहा है, यहाँ से वो फिल कर लेना है। इसके बाद वैलिडेट ओटीपी पर आपने क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद में आपके सामने एक और पॉपअप मैसेज आएगा जिसमें आपकी ओटीपी वैलिडेशन सक्सेसफुल दिखा रहा है। यहाँ पर आपने ओके पर क्लिक कर लेना है। इसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने दिखाई दे रहा है। यहाँ पर आपने आपका नाम पूछा गया है, आपकी Date of Birth पूछी गई है और इनमें से तीन आइटम आपके सामने दिखा रहा है, आधार कार्ड, पैन कार्ड और मेंबर आईडी। इनमें से आपने किसी एक को सेलेक्ट करना है। जैसे आप आधार कार्ड सेलेक्ट करते हैं तो आपने यहाँ पर अपना आधार कार्ड नंबर फिल करना है, पैन कार्ड नंबर सेलेक्ट करते हैं तो पैन कार्ड नंबर फिल करना है, या मेंबर आईडी सेलेक्ट करते हैं तो आपने मेंबर आईडी के नंबर यहाँ पर फिल करने हैं। तो इनमें से आपने एक को सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आपके सामने नीचे ये कैप्चा कोड दिखा रहा है, ये कैप्चा कोड भी आपने इसमें फिल कर लेना है। तो चलिए यहाँ से अपनी सारी डिटेल हम फिल कर लेते हैं। इसके बाद में आप नीचे देख सकते हैं शो माई uan और इस पर हमने क्लिक करना है। जैसे हम क्लिक करेंगे तो हमारे सामने हमारा जो uan number है वो आ जाता है और आप यहाँ से देख सकते हैं uan number आपके सामने दिखा रहा है, वो बिल्कुल आपका ही uan number दिखाएगा अगर आपने सारी डिटेल अपनी अच्छे से फिल करी है तो। इसके बाद में दोस्तों आप इस uan number को अपना नोट करके रख लीजिए ताकि भविष्य में आप अपना uan number भूले नहीं। अब हम आपके सामने दूसरा तरीका बताने जा रहे हैं जिससे आप अपना uan number प्राप्त कर सकते हैं। ये तरीका इससे भी आसान है। यहाँ पर आपने एक मिस कॉल करनी है। मिस कॉल भी अपने जो आपका मोबाइल नंबर है, जो आपके uan में रजिस्टर्ड है, उस मोबाइल नंबर से आपने मिस कॉल करनी है। ये नंबर आप नोट कर लें, जीरो ग्यारह बाईस नब्बे चौदह जीरो छः। इस पर आपकी दो बार घंटी जाएगी। घंटी जाने के बाद में आपका आधार कार्ड वहाँ पर लिंक है या नहीं है, कितना आपका टोटल अमाउंट आपके pf में जमा है, वो सारी डिटेल आपको पास मैसेज के थ्रू आ जाती है। तो वहाँ से आपका uan number भी आपके पास आ जाता है, तो आप उससे भी अपना uan number प्राप्त कर सकते हैं आसानी से। इसके साथ ही आप अपना बैलेंस भी चेक कर सकते हैं, कितना बैलेंस है और आधार कार्ड मैच है या नहीं है, बैंक अकाउंट नंबर मैच है या नहीं है, वो सारी डिटेल आपके सामने आ जाती है। तो इससे भी आप अपना uan number प्राप्त कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों एक और तरीका है, अगर आपका मिस कॉल नहीं जा रही है, इस नंबर पर घंटी नहीं लग रही है, तो मैसेज भी आप कर सकते हैं और मैसेज के द्वारा भी आप अपना uan number प्राप्त कर सकते हैं और अपनी अकाउंट की सारी डिटेलें प्राप्त कर सकते हैं। दोस्तों ये सर्विस आपकी बैलेंस चेक के लिए बनाई गई थी, परंतु इसके करने से आप अपना uan number भी प्राप्त कर सकते हैं। कितने uan number आपके हैं वो सारे आपके पास मैसेज के थ्रू आ जाएंगे। यहाँ पर आपने सिंपली मैसेज में लिखना है कैपिटल अक्षरों में E P F O H O और uan लिखकर आपने सेंड कर देना है इसको सतहत्तर अड़तीस उनतीस अट्ठानवे निन्यानवे। ये दस लैंग्वेज सपोर्ट करता है। इसमें जो डिफ़ॉल्ट लैंग्वेज है वो इंग्लिश है और अगर आप हिंदी में इसकी जानकारी चाहते हैं तो एच ओ की जगह आपने एच I N लिखना है, पंजाबी में पी uan लिखना है। तो ये सारे फॉर्मेट इसमें दिए गए हैं। अलग-अलग फॉर्मेट में अलग-अलग आप भाषा में अपना मैसेज प्राप्त कर सकते हैं और अपनी पूरी जानकारी यहाँ से ले सकते हैं। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से आप आसानी से अपना भूला हुआ uan number प्राप्त कर सकते हैं।
हमारी ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। इस वीडियो को अधिक से अधिक शेयर करें। चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। धन्यवाद दोस्तों वीडियो देखने के लिए।